Hello everyone, this is Abhishek Rai and welcome you all to your favourite YouTube channel Rai educational. Rai educational channel पे आप सभी भाई बंधुओं का हार्दिक स्वागत है। मित्रों आ, मैंने इसके पहले वीडियो जो अपलोड किया था उसमें केस कोर्ट केस के बारे में आप लोगों को बताया और उसमें मैंने एक आप लोगों से बोला था कि मैं इसके बाद एक वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के कमेंट्स के, जितने भी कमेंट्स आपके आ रहे थे पिछले दिनों से, जो मैक्सिमम जो जिन पे प्रश्न आ रहे थे जो कमेंट्स में, उनको मैंने यहाँ पे टैग करने की कोशिश की है और आप सभी के सारे कमेंट्स के जवाब देने की इस वीडियो में कोशिश करूँगा और इसमें प्रमुखता से उन प्रश्नों को उठाऊंगा जो आपके समक्ष यहाँ पे हैं। जैसे सबसे ज़्यादा यही प्रश्न उठ रहा था, सबसे ज़्यादा प्रश्न जो उठ रहा था, चाहे कोई बहन हो चाहे कोई भाई हो कोई भी हो, सबसे ज़्यादा प्रश्न उनके इसी पे आ रहे थे कि सर ऑर्डर कब आएगा। सबसे बड़ा प्रश्न, ऑर्डर आएगा कब सर आखिरकार, और कितने गुणांक पर हो जाएगा। ये सब लोग अपने अपने गुणांक बना रहे थे, लेकिन मैं बता दूं जल्द से जल्द आपको आपके सभी के समक्ष लाइव आने की कोशिश करूंगा ताकि वहीं पे आप लोगों को मोटिवेशन भी क्रिएट कर दूं और आपके गुणांक का वहीं पे निर्धारण कर दूं। तो वेट करते रहिए, जल्द से जल्द आपको मेरा लाइव सेशन मिलने वाला है। कितने गुणांक पर सेफ माने जाएंगे, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। सबसे बड़ा प्रश्न यही है कि कितने गुणांक पर सेफ माने जाएंगे। और ओएमआर संबंधित कुछ प्रश्न थे जिसका इसमें निराकरण की कोशिश करूंगा और सभी प्रश्नों के जवाब इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और आप सभी से निवेदन कि ये अगर आप वीडियो आपको लग आ, मिलता है और आप इसके आ, आपके प्रश्न से इससे संतुष्टि होती है इस वीडियो से, तो प्लीज़ आप सभी से निवेदन है, विनम्र निवेदन है कि मैक्सिमम शेयर करिएगा इस वीडियो को, क्योंकि सभी मित्रों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। आप सभी से निवेदन है, पुनः आप सभी से निवेदन है मित्रों के ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि जो मित्र परेशान होकर कमेंट करते हैं उनको जवाब नहीं मिल पाता है, या मेरे थोड़ा बिजी शेड्यूल की वजह से मैं चाहता हूं कि सभी को समअप करके एक ही वीडियो बना दूं, तो इस वीडियो से उनका निराकरण हो जाए। बस यही आप सभी से कहना था। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए प्रश्नों का सिलसिलेवार शुरू करते हैं। और यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है दीप्ति यादव जी का, मैंने यहाँ पे उठाया है और थोड़ा सा ये पेशेंस अपना खो रही थी, बार बार कमेंट कर रही थी, तो मैंने सोचा कि चलिए यहीं से जवाब देने की कोशिश करता हूँ। और आप सभी से निवेदन कि जब थोड़ा वेट किया करिए, थोड़ा सा पेशेंस, शिक्षक के अंदर पेशेंस का सबसे बड़ा गुण होना चाहिए, तो आप लोग अपने अंदर वो निहित करिए। और मुझे लगता है कि उम्मीद करता हूँ कि अब आगे थोड़ा सा पेशेंस रखा करिए, जब टाइम मिलता है तो मैं ज़रूर जवाब देने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे दीप्ति जी का प्रश्न है कि सर प्लीज़ ये बता दीजिए कि अगर कोई साठ पैंसठ जो कोर्ट आपका ये ऑर्डर है साठ पैंसठ के हक में नहीं आता है, तो क्या कोई चांस है कि जॉब मिले आ, मिलने की ज़ीरो परसेंट कट ऑफ पे? क्या आ, जो भी कट ऑफ पे हो प्लीज़ एक वीडियो बना दीजिए, बहुत टेंशन हो रही है इनको। तो ये ऐसे प्रश्न सभी लोगों के अंदर होंगे, या जो मित्रों के गुणांक थोड़े से कम आ रहे होंगे, या उनको ऐसा लग रहा होगा कि अगर सर ये जो कट ऑफ प्रकरण है वो जीरो हो जाता है, जीरो कट ऑफ निर्धारित की जाती है, तो हम सेफ हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, हमारी जॉब जो है सिक्योरिटी कितनी है, कितने परसेंट है। तो इस बेसिस पर मैं एक वीडियो तैयार कर रहा हूँ आप ही लोगों के मांग पर। ये देखिए यहाँ पे ये आपकी मांग है, तो उसी का प्रकार कई लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वीडियो में अपना पक्ष रखूँ इस पर, तो ज़रूर मैं इस पर बनाऊँगा और मैं सारे पक्षों को एक साथ लेकर चलूँगा। जैसे आपने जीरो कट ऑफ रखा, जीरो रखूँगा, चालीस पैंतालीस रखूँगा, तीस तैंतीस रखूँगा और आपका साठ पैंसठ रखूँगा। तो ये सारे कट ऑफ को मैं लेकर एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा, एक वीडियो में पूरा आपको मिल जाएगा। इसलिए आज मैंने एक टैग किया था आप लोगों को, एक वीडियो जो मैंने महासर्वे किया था, लगभग सवा लाख लोगों को मिलाकर सब महासर्वे आप लोगों के समक्ष पेश किया, वो लगभग अब डेढ़ लाख के करीब पहुंचने वाला है व्यूज़ में। तो आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो वैसा ही एक वीडियो आप लोगों के समक्ष पेश करूंगा जिसमें सारे कट ऑफ का निर्धारण मैं वहाँ पे लेकर आऊँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग उसको पसंद करेंगे। उसमें सारी डिटेलिंग रहेगी, कितने प्रतिशत लोग पास हो रहे हैं, कितना सीटें बच सकती हैं, किस बेसिस पे, किस कट ऑफ पे, सारी चीज़ें। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और कुछ लोग इतना, ये इनका कहना था स्नेहा निर्मल जी का कि सर पार्टिकुलर सही बात है, लोग जो अलग-अलग लेके चले आते हैं, याचिका रिट पिटीशन दायर करते हैं, वो विपक्षियों का एक अपना <laughs> कलात्मक प्रयोग है, वो करते रहते हैं, जितना सीखा है वहीं उसका प्रयोग करते हैं। जैसे हमने पेशेंस रखना सीखा है अपने माता-पिता का जो गुण है, जो शिक्षकों के द्वारा गुण प्रदत्त है हमको गुरुजनों द्वारा, और जो आप लोगों द्वारा रोज़ कमेंट्स के थ्रू मैं कुछ ना कुछ नया सीखता हूँ। तो सीखना ये पता है ना आप लोगों को कि अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। तो कुछ लोगों के अंदर वही है कि कुछ ना कुछ तरीके से रोका जाए, जब मेरा नहीं तो किसी और का नहीं, <laughs> ऐसा ही कुछ है सबका नियम। तो बिल्कुल पेशेंस मत खोइए, ऑर्डर रिजर्व्ड है। पुनः बता दूं, इसके पहले वीडियो में भी बताया था कि ऑर्डर जब रिजर्व हो जाता है तो कितनी भी पिटीशन, कितनी भी रिट दायर हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस होने वाली, याद रखिएगा। तो बिल्कुल परेशान मत होइए। टॉपर्स चॉइस हैं मित्रों ने प्रश्न पूछा कि आ, बोला कि सर आप बिल्कुल सही हैं और सर साठ पैंसठ पे रहेगा। तो जी बिल्कुल साठ पैंसठ पे कल अगर आपने लीगल टीम की बात मैंने जो रखता हूं तो आप लोग उसको ध्यानपूर्वक सुना करिए। उसमें मैंने स्पष्ट बताया था कि जो अपर मुख्य सचिव हैं प्रभात जी, उन्होंने बोला था कि सरकार साठ पैंसठ पर है, पूरी प्रतिबद्ध है। बाकी जो होगा देखिए कोर्ट के ऊपर कोई नहीं है, ना सरकार है, ना आयोग है, ना मैं हूँ, ना आप है, कोई भी नहीं है। तो याद रखिए सरकार से ऊपर आपका न्यायपालिका है जो निष्पक्ष अपनी जो भी चीज़ें रखेगी वो आप लोगों के सामने ऑर्डर में दिख जाएगा। अगला प्रश्न है ज्योति बालाजी का, इन्होंने अपना प्रश्न पूछा। देखिए कट ऑफ से संबंधित, चलिए मैं यहाँ पर उत्तर देता हूँ। हालांकि मैं जल्द से जल्द आप लोगों के समक्ष आऊँगा लाइव और उसमें आपके प्रश्नों के जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ ज्योति बालाजी ने पूछा है कि अड़सठ जनरल फीमेल what chance, ठीक है, तो चांस तो बिल्कुल है। देखिए अब मैं यहीं पे कट ऑफ से जितने लोगों के प्रश्न आएंगे मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ कट ऑफ का, जो मैं पहले भी लाइव सेशंस में बोलता था, अभी भी उसी पे हूँ। सरकार साठ पैंसठ पे जाती है तो यहाँ पे मैं ये इस पर बात कर रहा हूँ, अगर कट ऑफ साठ पैंसठ पे होता है तो जनरल की मैं बात करूँ, जनरल में चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, थोड़ा सा फीमेल को थोड़ा वरीयता जिस बेसिस पे समझते हैं आप लोग, तो जनरल में मेल या फीमेल अगर हैं, अगर आपका गुणांक पैंसठ प्लस बन रहा है तो आप लोग ध्यानपूर्वक सुनिए कि आपका चयन सुनिश्चित है। ये मेरी तरफ से है, बाकी किसी को बुरा लगता है या कुछ लोग होंगे कमेंट करेंगे निगेटिव और डिसलाइक भी करते हैं, पता नहीं क्यों इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। चलिए कोई बात नहीं, अपने अपने आइडियाज़ हैं। तो जनरल के जो भी चाहे मेल हो फीमेल हो पैंसठ प्लस में है तो आपको पचहत्तर ज़िले में से कोई ना कोई एक ज़िला सुनिश्चित मिलेगा। लेकिन अगर आप यही गुणांक आपका सत्तर प्लस बन रहा है, जनरल की मैं बात कर रहा हूँ क्योंकि जनरल वालों को ज़्यादा कंपटीशन फेस करना पड़ता है, तो सत्तर प्लस अगर आपके गुणांक है तो आपको अपना होम डिस्ट्रिक्ट मिलने की जो उम्मीद है वो बढ़ जाती है। ठीक है, ये जनरल की मैंने बात की। इसके बाद यहाँ पे मैं सभी के कट ऑफ के लेके प्रकरण को सॉल्व कर दे रहा हूँ, फिर भी आपके प्रश्नों तो ज़रूर पूछिएगा। ओबीसी की बात करता हूँ मैं, तो ओबीसी के जो मित्र अगर उनका तिरसठ प्लस गुणांक बन रहा है, जो मैंने महासर्वे किया है सवा लाख लोगों का, उस आधार पर मैं जवाब दे रहा हूँ। कोई यहाँ पे अपने से कोई चीज़ नहीं दे रहा हूँ, जो तथ्य आप लोगों ने वहाँ पे पेश किए हैं, जो लाइव सेशंस में आप लोगों ने अपने कट ऑफ क्लियर किए हैं, उस आधार पर मैं बता रहा हूँ। तो जो मित्र ओबीसी के हों तिरसठ प्लस में अगर उनके गुणांक आ रहे हैं तो वो अपने आप को सेफ मान लें, उनका चयन सुनिश्चित है, सेफ की बता रहा हूँ मैं। और ऐसे ही अगर आप एससी या एसटी में हैं और आपके साठ सत्तावन से साठ के बीच में हैं और इससे ऊपर कट ऑफ है आपका, तो आप अपने आप को सुनिश्चित मान लीजिए स्पष्ट तरीके से। यहीं पे आप फिजिकली हैंडीकैप्ड जो मित्र हैं, कुछ लोग मुझसे कमेंट करते हैं कि सर फिजिकली हैंडीकैप्ड का क्या हो सकता है अलग, तो उनके भी एस सी एस टी में ही आप मान सकते हैं, आपको इसी में ही आपका चयन सुनिश्चित होगा। तो I hope कि मैंने यहाँ पे आपके प्रश्नों के जवाब देने की कोशिश की है, ओवरऑल समअप करके, जनरलाइज करके। फिर भी आपके कोई व्यक्तिगत प्रश्न हो तो ज़रूर पूछा करें, अगर मुझे टाइम मिलता है तो कमेंट जवाब देता ही हूँ, नहीं तो सबको समअप करके एक वीडियो बना देता हूँ, जैसे ये वीडियो बना रहा हूँ। तो आप अपने प्रश्न ज़रूर पूछा करें। चलिए आगे चलते हैं। रूबी जी का प्रश्न है इसमें कि सर कब आएगा रिजल्ट या ऑर्डर। तो इसमें मैं बता दूँ कि ऑर्डर जो हम लोगों ने बात की थी वो 28 तारीख तक बात की गई है, तो दो दिन और अवशेष हैं, वेट कर सकते हैं। मैं भी वेट कर रहा हूँ, आप लोग भी वेट करिए, क्योंकि मैं बहुत दिन से वेटेड हूँ। रिज़ल्ट आने के बाद आप लोगों से लाइव इंटरेक्ट होने का तो बहुत ज़्यादा दिन गैप हो गया है। मैं अब आपको बता नहीं सकता कि आप लोगों से इंटरेक्ट होना है, आप लोगों को पॉजिटिविटी से भरना है और आप लोगों से बातचीत करनी है, आप लोगों से मिलना जुलना है। तो वेट कर रहा हूँ मैं भी इस चीज़ का, तो वेट कर सकते हैं अट्ठाईस तक रूबी जी। और सभी को जिन मित्रों के इनके तरीके के प्रश्नों, रिजल्ट और ऑर्डर को, क्योंकि इस पर मैक्सिमम अगर मैं कहूँ, मैं जितने प्रश्न जो उठाया हूँ उसमें से मैक्सिमम मैं देख रहा था कि 95% तक क्वेश्चन इसी पे था। तो क्यों ना हो, अवेटेड रिजल्ट यही है। तो उम्मीद कर सकता हूँ अट्ठाईस तक आपका सेवर हो जाए जो भी चीज़ें होनी है। अ, बाकी रितेश कुमार, पिंटू जी या जो भी मित्रों, सबके गुणांक को मैंने क्लियर कर दिया है। एससी हैं, एससी में अगर आपके साठ हैं गुणांक, मैंने अभी बता दिया तो बिल्कुल सही है। कब तक आएगा ऑर्डर, देखिए सबको बता दी मैं, अट्ठाईस तक वेट करिए, बिल्कुल वेट करिए। अगला प्रश्न है कामनी निषाद जी का, ओबीसी में 88 मार्क्स हैं, तो जी बिल्कुल जिन मित्रों के नंबर्स के रिगार्डिंग बातचीत कर रहे हो कि कम से कम कितने नंबर बढ़ सकते हैं, मैं तो बोल रहा हूँ दो से तीन नंबर तो फिक्स्ड हो चुके हैं, जिनमें बढ़ना ही बढ़ना चाहिए। इससे ज़्यादा अगर गवर्नमेंट बढ़ाती है, आयोग बढ़ाती है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन दो से तीन नंबर तो मिनिमम है जो बढ़ने तय हैं। और रामजीत प्रजापति जी का इन्होंने भी अपना गुणांक रखा हुआ है यहाँ पे। तो देखिए मैंने सबके बता दिए और आपके बन रहे हैं लगभग इस हिसाब से, तो ओबीसी में अपने आप को श्योर मान सकते हैं आप। चलिए दीप्ति जी का मैंने जवाब दे दिया है। मोनिका भरद्वाज जी का बहुत बढ़िया है गुणांक, पैंसठ प्लस में है, तो बिल्कुल उम्मीद कर सकते हैं। और कीर्ति जी मैंने बता दिया अट्ठाईस तक वेट कर सकते हैं आप ऑर्डर का। लक्ष्मी चौहान जी का प्रश्न है यहाँ पे कि सर आज प्लीज़ थोड़ा सा आइडिया दे दीजिए कि क्या एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है, ऑर्डर में पेपर कैंसिल भी हो सकता है। तो अभी तक तो मुझे ये नहीं पता कि ऑर्डर कैंसिल होगा या नहीं, लेकिन पूरी सुनिश्चितता है भर्ती तो होगी। ऑर्डर कैंसिल का तो कोई मुझे नहीं लगता है ना एग्ज़ाम कैंसिल होगा, पेपर रद्द होने की कोई भी शून्य प्रतिशत संभावना अभी तक है। और मुझे अभी तक तो ऐसा कोई ज्ञान नहीं प्राप्त है, बाकी कोई बताता हो तो वो अलग बात है, लेकिन मुझे जो ऑथेंटिकेटेड सोर्सेज, लीगल टीम या जहाँ से भी न्यूज़ प्राप्त होती है और जो मेरा व्यक्तिगत अनुभव है इन सब चीज़ों के आधार पर, तो अभी तक शून्य प्रतिशत है आपका भर्ती रद्द होने का। ठीक है, ये मैं जनरल बातें करता हूँ सभी को। मैं देखिए पार्टिकुलर जो हम पे कमेंट करता हूँ उनके प्रश्नों को लेकर मैं जनरलाइज बातें करता हूँ कि ताकि सभी पे वो वैलिड हो। पार्टिकुलर मैं किसी के एक कमेंट आती तो उस पर फोकस करके इसलिए बात करता हूँ। बाकी ज्योति बाला जी आपको मैंने जवाब दे दिया है। और एम्बिशियस लाइफ मित्र का प्रश्न है कि इन्होंने डू रिप्लाई बोला है, इस वजह से इनके छाछठ हैं ओबीसी में, बहुत बेहतरीन है, उम्मीद कर सकता हूँ कि इनका चयन ज़रूर हो जाए। और केतकी जी का थोड़ा सा रोष था यहाँ पे, थोड़ी सी उनकी आ, आ, कह सकता हूँ कि उनका गुस्सा था कि इन्होंने बोला है कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ का जो छियालीस अट्ठासी के बारे में कोई न्यूज़ क्यों नहीं दे रहे हैं आप लोग। तो आ, इसके बारे में मैंने तो बता दिया है कि सारी चीज़ें हर जगह भेजी जा रही हैं और आपका बेसिक शिक्षा परिषद में हर जगह भेज दिया गया, जिला आवंटन का सब भी जो भी कार्य है तो वो उसमें कार्य जो भी जितनी तेज़ प्रगति हो जाएगी तो उम्मीद करता हूँ जो भी न्यूज़ मुझे अपडेट मिलती रहेगी आप तक पहुँचाने की कोशिश करूँगा, आप लोगों तक जो उम्मीद है अड़सठ हज़ार पाँच सौ से मित्र वेट करते हैं उन तक पहुँचती रहेगी। तो क्षमा करिएगा आज अगर नहीं दे पाया हूँ तो उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में आपको न्यूज़ अपडेट देता रहूँ।
अफजल अंसारी जी का प्रश्न है यहाँ पे कि ग्रेजुएशन में इतने, हाँ देखिए कुछ लोगों के ये प्रश्न होंगे कि पचास प्रतिशत से कम है ग्रेजुएशन में तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं फेस करनी पड़ेगी। जी ऐसा कोई मेंशनड नहीं है कि पचास परसेंट आपका है तो आप नहीं है तो आप नहीं होंगे इसी के योग्य। जी योग्य हैं तभी आप परीक्षा में बैठे हैं, योग्य नहीं होते तो परीक्षा में ही नहीं बैठते ना, आप अपने डिग्री डिप्लोमा जो भी किए हैं आप नहीं करते। तो योग्य हैं यहाँ तक आए हैं तो काउंसलिंग में योग्यता अयोग्यता कोई निर्धारित नहीं होती है। योग्य हैं तभी आप यहाँ तक आए हैं, परीक्षा पास किए हैं तो सस्टेन अभी तक, तो आप आगे तक जाएंगे, तो बिल्कुल परेशान मत होइए। और हाँ, नेहा कनौजिया जी का यहाँ पे प्रश्न है कि सर इलेक्शन का कोई इफेक्ट पड़ सकता है भर्ती पर? जी बिल्कुल डू पड़ सकता है, बिल्कुल पड़ सकता है, लेकिन अगर ऑर्डर में सारी चीज़ें ऑर्डर पे डिपेंडेंट हैं। सभी मित्रों से निवेदन है कि ऑर्डर पे सारी चीज़ें डिपेंडेंट हैं, और जैसा आपके जज महोदय जी ने बोला है कि मैं स्पेशल अपील स्पेशल ऑर्डर में वहाँ मेंशन कर दूंगा, चुनाव आयोग से सिफारिश करूंगा कि आप जो आपकी जो आचार संहिता लगेगी उसमें भी आप नियुक्ति पत्र बांट देंगे, लेकिन आचार संहिता से पहले अगर ये सारे कार्य हो जाते हैं तो ही ना फिर नोटिफिकेशन आउट होगा भर्ती का और सारे फॉर्म फिलअप होंगे, फिर काउंसलिंग होगी। नियुक्ति पत्र तो बाद की बात है, सारी चीज़ें हो जाए, नियुक्ति पत्र आपके जो इलेक्शन है उसके बाद भी हो तो कोई इशू नहीं है, कोई भी इशू नहीं है, लेकिन ये भर्ती प्रक्रिया तो आगे बढ़े, यहाँ तक जो ठप है वो आगे तो बढ़े, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। तो बिल्कुल परेशान मत होइए, कोई सारी चीज़ें ऑर्डर पर डिपेंडेंट है। ठीक है, और किरण यादव जी का भी इसी प्रश्न है कि ऑर्डर कब तक रिजर्व होगा, तो सभी को I hope मैंने जवाब देने की कोशिश की। ऑर्डर 28 तक उम्मीद कर सकते हैं, वेट कर सकते हैं हम सभी। बाकी ये सारी चीज़ें डिपेंडेंट है आपके जज महोदय के ऊपर, क्योंकि उनके ऑर्डर के बाद ही फिर जो स्टे वाला ऑर्डर है आपके हाई कोर्ट में वो तुरंत हटेगा, फिर उसके बाद आपका संशोधित उत्तर कुंजी आएगी, रिजल्ट आएगा, फिर आपकी नोटिफिकेशन आएगा आपके जिला वरीयता वाला, फिर आपके फॉर्म फिलअप होंगे, काउंसलिंग होगी, तब जाके आपको नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। तो अभी लंबा प्रोसेस है, बाकी सारी चीज़ें डिपेंडेंट है, कोर्ट में जज महोदय को भी पता है सारी चीज़ें। तो देखते हैं कब तक, उम्मीद करते हैं कि जल्द से जल्द हो जाए और आप लोगों की उम्मीदें जो हैं वो लगातार परिपूर्ण हो जाएं, बस यही उम्मीद है हमारी भी। तो महादेव से यही प्रार्थना है कि जल्द से जल्द आप लोगों को खुशखबरी सुनाऊँ और आप लोगों से इंटरेक्ट हूँ लाइव में। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियोज़ में, तब तक के लिए स्टे ट्यून ऑन Rai educational, और maximum please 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 maximum share कर दीजिएगा इसको, जितने भी आपके व्हाट्सअप ग्रुप हों आप वहाँ फॉरवर्ड करिएगा, और सबसे निवेदन यही करिएगा कि वो भी ऐसे ही जितने व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़े हों वो वहाँ तक फॉरवर्ड करते रहें, ताकि ये चैन बनती जाए और मैक्सिमम लोगों के जो प्रश्न हैं वो जवाब उनको मिलते जाएं, या उनके प्रश्न नहीं मैंने अभी तक इस वीडियो में लिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक में वो अपने प्रश्न जरूर पूछ लें, और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का भी लिंक है, उससे आप ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे आपको बेटर पीडीएफ नोट्स और आपके जितने भी प्रश्नों के जवाब वहाँ पे भी हम लोग सारी चीज़ें पोस्ट करते रहते हैं। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियोस में, तब तक के लिए stay tune on Rai educational, stay blessed and stay motivated, keep smiling and keep sharing. God bless you all, thank you so much.